नमस्कार दश्चको आप लोग देख रहे हैं दानिक स्टेट समाचा टीवी और मैं हूँ साक्षी सहनी लगतार बात हो रही है जमो कश्मीर में डिवेलपमेंट की जमो कश्मीर में रोजगार की जमो कश्मीर में जितने भी यूवा हैं उनको नौकरियां दिलाने की और इस स सबसे पहले क्या नाम है आपका बताएं अरुन पाल सिंग मेरा नाम है मैं नेशनल कॉर्फेंस स्टूडेंट यूनिन का वोकिंग प्रेजिजन्ट हूं अरुन जी क्या समस्या जो है वो यूद को देंगने को मिल रही है इतने दिनों से लगातार क्योंकि एक तरफ बात हो लोगों को यूद को मतलब जाने में हमेशा गलती कर रहे हैं वो चाते उनको समय नहीं आ रहे हैं उनका मतलब अपनी जो पॉल्सीज है उनके साब से सब चल रहा है तो इसके लिए मैं आपको यह कहना चाहूंगा कि जो हमारा में मुद्द है आज है वो कॉस्टेबल का इस लाक्जेशन का जो नहीं रिक्रूटमेट्स निकली हैं 2017 के बाद साथ साल के बाद आज निकली है और उनको इस तरीके से निकाला गया जैसे 2000 कटा कोई टरहीं साल का बच्चा था आज तीस साल का वोगा वो आज ट्वेंटी एट का है या ट्वेंटी-ईट नाइन का मतलब आज आप लगा लो कोई साथ साल के बाद निकली हुई है और उसमें एज गया इतना कम है आप कोई भी रेक्रूटमेंट उठाके देख लीजिए पीए साइगा हुआ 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 दोजार इकिस में तो वह जाके कंप्लीट हुआ दोजार 24 में मतलब एक टाइम फ्रेम रख ल क्या आपको लगता है कि यह चीज जानमूचके की गई है या फिर इसके पीछे कोई इस तरह का एजन्टा जो है वो नहीं है मैं देखो आप जानमूचके की गई है या जल्ती से हुई है यह तो उनको पता होना चाहिए यह हमेशा से यह रहा है जब भी इनकी कोई सरकार नहीं है हमारे यहां पर बड़े लोग ऐसे बैठे होए जो कहते हमारे दर्वाजा चोपीस घंटे खुला है तो आप समझ लिए उन्हीं को बोरे हैं मुट चोपीस घंटे घुला आपकभी भी आ जा सकते हैं लोग पर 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 रोड़ों पर ही हैं आगर वह साहब जाने की कोशिश की दर्वाजा खट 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 आएंगे आपको आज हम चेर्मेंस साब से मिलके आया है उन्होंने बोला हम भी बात करेंगे आप होम से बात कीजिए तो वहीं से हमारा काम है बस अधुर्टाइजमेंट और जो निकालना जो पीछे से बनके आती हैं तो हमें उनसे बात मेरा चेर्मेंस साब से भी यह है कि उनसे भी उधर बात कि अगर वह भी अच्छे से समझ पाई क्यूंकि हमारे अलावा और भी काफी बच्चे उनके पास गए होंगे तो अब हमारा जो आगे का प्रोसीजर हैगा हम चीफ सेक्री साब से मिलेंगे गवर्नर साब से मिलेंगे जो हमारे MPs यहां के चुने गए हैं पर वह हमें यहां पर दिखनी रहे हैं अभी MPs की आपने बात की अभी लोग सभा पोल्स हुए हैं लोग सभा एलेक्शन हुए हैं तो जो MP सेलेक्ट होके आए हैं आपने भी बोला कि उनकी तरफ से कोई help नहीं मिली है आप जेलों में बंद कर देंगे तब जाके कहीं न कहीं कोई सुनेगा अगर उससे पहले सुने तो बहुत अच्छी बात है हम भी बहुत बहुत शुकर गुजार होंगे क्योंकि देखो 2019 के बाद तो हमारी यहां पर एसेंबली एलेक्शन हुई नहीं हमारे MPs भी जाके बैठते हैं यहां पर तो कोई होता नहीं है आप यहां पर मोट मांघने आये तो ऑन्हों ने बोला हमने मोदी साभ के नाम पर वोट देने हमारे में नाम पर हम ने से हैं उनकी करनी चाहिए वो कम से कम बात ओरक सकेंगे असेंबली में उनको एजली तो अप्रोच कर सकेंगे वो तो अपने एरिया में होंगे, यहां मारी एसेंबली जम्मु में श्टमीर में, यहां पर बात की जा सकेगी कि आपको लगता है कि सही है मैं अब मेरे को समझी आ रहा है कि यह कहां पर यह कह रहे हैं कि जम्मू कश्मीर kalo के बाद बहुत मतलब एक तरीके से 300 आगर बाजपा कश्मीर को बनाया है वहां पर आप पर जो नहीं हो रहा है तो उसमें आप देखिए कई ना कहीं बाजबा अपना MP कैंडिडेट खड़ा करना उनके लिए मुश्किल हो गया कश्मीर में तो यह चीज़े देखो कई मुद्धे बढ़का ही जाएंगे तो आज आप हमारे पार्लिमेंट की बात कर लीजी अभी थोड़ी देर ही हुआ स्टार्ट की वहां पर भी यह मुद्धे उठके आ जाते हैं आगे यह मुद्धे जो मतलब नोक्रियों की बात है वो हमें कई ना कई उद्धर भी देखने को नहीं मिली जारी अपने अपने चंदर शेकर एक एंपी है वहां के उन्होंने भी कल हमने उनका सुना काफी अच्छा उन्होंने बोला कि मुझे धरम के बारे में बड़ा कुछ जाने में मिल रहा है जो मुद्धे हैं मुद्धे कहीं मिलनी रहे जिस पे लोग परिशान है आप आज की बाद करें अरुन तो क्या लगता है आपको कि जिस प्रकार आज ये रेकुरूट्मेंट को लेके इतनी प्रॉब्लम हो रही है क्या आपको लगता है कि आने वाले कल में जम्मु कश्मीर का जो युवा है वो सड़कों पे भी रहने लाइक नहीं रह पाएगा किसमें जिनकी एज थी वो तो आज कितने जो तीन साल के गैप में कितने बंदे जाके उसमें ऑवरेज हो जाएंगे इस तरह कॉंस्टेबल का साथ साल बाद निकाल और अठाईस साल उमर रख दी थोड़ा बढ़ा हो एज लाग्जेशन देखो आप यूद को समझ के इदर ज गोवर्मेंट जॉब बंदों की मजबूरी बन गिये लोग इतने डिप्रेशन में जा रहे हैं पड़ाईयां सब कुछ है कोई भी नोकरी मिल निकलती है उसमें कोई ना कोई इशू रहता ही रहता है क्यों रह रहा है इनको जाना चाहिए कि यूद को कहा परिशानी आ रही ही निकल के आएगा तो आपकी तरफ से क्या स्टेप्स उठाए जाएंगे हम तो हमारी कोशिश यही रहेगी हम बहुत कुछ होंगे कि हमें बिना किसी एग्रेशन के बिना किसी रोड बंद के या प्रोटेस्ट के यह चीज सुनने को मिल जाए तो बहुत अच्छी बात अगर नहीं होगा तो फिर मैं हमें सड़कों पर आना पड़ेगा तो हम तियार है धंडे भी बरसेंगे लेंगे जेलों में बंद करेंगे जेलों में भी रहेंगे वह कुए शुन नई है हम झhmो濃 कुश्मीर के यूज के लिए हमेशा खड़े थे हैं और रहेंगे यहते भ अरुन पाल सिंग जिन्होंने साफ तोर पर ये कहा है कि इनके द्वारा आज एक मीटिंग जो है वो जेके सस्बी के चेर्में के पास की गई है और उस मीटिंग में इन्होंने उस एज रिलाक्सेशन का जो इशू है उसके बारे में बातचीत की है अब देखना ये है कि क्या जो एज रिलाक्सेशन का इशू है ये सौट आउट होता है और नहीं होता है दूसरा है अगर एज रिलाक्सेशन का इशू जो है वो अगर हल भी हो जाता है ये मामला हल भी अगर हो जाता है तो फिर आगे क्या एज इशू एज का जो रिलाक्सेशन है वो किस नंबर पे य कि आप भी जेके SSB एस्पिरेंट हैं कि आपको भी एज रिलाक्सेशन चाहिए और अगर चाहिए तो इस वीडियो को जारा से जारा लाइक एंड शेयर कीजिए तब तक के लिए अपने कमेंट्स जो है वो जरूर व्यक्त कीजिएगा कमेंट्स में आपके जब विचार आते ह हैं तो हमें भी इसा लगता है कि हमारे साथ हमारी आडियनस जो है वो जुड़ी हुई है तब तक के लिए मुझे मेरे सहियोगी और उनको इजाज़त दीजएगा तब तक के लिए नमस्कार